ब्रेकिंग न्यूस कह सकते हैं आप सभी यहाँ पर MP से एक बड़ी ख़बर सामने निकल के आ दिये जहां पर नए सिक्सकूँ को नई डिमांड न्यूकती से दे रहे हैं 100% सेल्डी दोस्तों आप सभी को हम बतायते हैं कि बड़ी ख़बर आप से 100% सेल्डी देने की यहाँ डिमांड कही जा रही है नए सिक्सकूँ के लिए और बोपाल से बड़ी कबर 100% सेल्डी का आदेश नहीं होने से नाराज की जताई है जो नए सिक्सक हैं उनने आप सरकार के सामने यहाँ मांग रख दिये कि न्यूकती दिनांग से ऐसे ही 100% सेल्डी का प्रावदान किया जाए यदि सर्गार ने यहाँ मांग पूरी यहाँ मांग नहीं यहाँ मांग नहीं मानी तो आंदोर्न किया जाएगा बड़ी ख़़रा आप सभी के लिए कह सकते हैं क्योंकि आप सभी सिक्सकूँ के लिए यहाँ पर जो इनका एक असोसियन है उसके मद्धिपरदेश के बेनर तड़े यहाँ एक यहाँ दिवसी सिक्सकाली पट्टी बात कर काम कर रहे हैं और उन्होंने सिक्सा सामान सामारो का वैसकार भी किया है जिसमें लगवा मद्धिपरदेश के 50,000 नव युक्ति सिक्सकों ने विरोध दर्जी किया है इसके अलवा मुख्यमंत्री के न पर संसोधित ग्यापन सभी कलेक्टरों को सवपा था दोस्तों आप सभी को अधाद सभी जो ग्यापन सभी क्लेक्टरों को सवपा था इन नव युक्त शिक्सकों का कहना है कि 2019 से संसोधित वेतन नियम के अंतरगत 70-90% सैदली का प्रावधान वापस होना चाहिए मुक्यमंतरी सिवराज सिंग चोहान भी 12 अपरेल को 100% सैदली दी जाने की घोस्तना कर चुके हैं इसके बावजूद अधिकारियों द्वारा सीम की घोस्तना पर अमल नहीं किया जा रहा है परतिसाद सैदली नहीं मिलने से सिक्सकूं उनके परिवारों को आर्थिक परिशानी का सामना करना पर रहा है और देखते हैं यहां पर नियुक्ति दिरांग से 100% सैदली मिलनी चाहिए जैसे की शिक्सक भरती 2018 के ग्यापन में दिया गया है मत्तब इनका कहना है कि आपने 2018 में जो ग्यापन आया था उसमें बोला था कि 100% सैदली दी जाएगी है यहां पर निकाल लिया है और कहा है कि 100% सैदली देने का यहां पर प्रवदान किया जाए अन्यता है धरना पर दसन करेंगे एक दिवासी तो यहां पर बड़ी कबर आप सभी सिक्सक के लिए होने वाली है और यहां पर हो सकता है आपका 100% सैदली देने का यहां पर निकाला जा सकता है अगर आप सब यहां पर धरना पर दसन कर रहे हैं ठीक है और लगातार ग्यापन दे रहे हैं तो यहां पर सिवरा सिंग चौहां तक यह अगर बात पहुंची तो आपकी यहां पर जल सल्जे 100% से लिहोने वह वाली है तो थैंक यू और बाइबाइबाइब टेक केर प्लीज इस वीडियो को दिख से दिख सेयर करना तभी MP तक यह वीडियो पहुंच सकता है CM तक धन्यवाद और एक लाइक जरू कर देना थैंक यू